आप से जानना चाहेंगे कि जिस तरह से कर्फ्यू के जलते अभी लोग अपने अपने गरों में दूपके पढ़ें लेकिन अभी अभी जो नालागर से 43 मुसल्मान पगड़े गए हैं और उनको कॉरेंटाइन किया गया है इस विशे में आप लोग का क्या कहना है कि ये हमारा हीमाचल सुरक्षी तरह से खरकर हुआ से कि उसके हमे थोड़ी से कि हमारे जो लोग जिनके पास ठहरे हैं आके पुराथ पास के प्रोस के जो लोग थे वह उनकी भी ज़िमेदारीय प्रशाषन को बताने की कौन यह ठहरा है कौन नहीं है अपनी सुरक्षा के लिए अगर हम भाईचारे को अपनाएंगे या मेरा प्रोसी नराज हो जाएगा म काम नहीं चलना है कि जो अभी भी लोग बहुत ज़्यादा अवेर नहीं हुपए सोचल डिस्टेंसिंग के लिए लोग अभी भी इसको लाइन ओडर की समस्या समझ रहे हैं बहुत किसी की रिक्वेस्ट आती रहती है कि मेरा पास बना दो निकलने का तरिक्का बता दो लेकिन कि बहुत ज़्यादा आप शोचल डिस्टेंस अपनाएंगे उतरा ज्यादा आप अपने आप को अपने परिवार को उससे ज्यादा आप बाकी समाज के लोगों को बचाएंगे इतने ज्यादा लोगों के संबर्कवें आएंगे आप सबको बीमार कर सकते हैं इसा मेरा यह मिलती है कि कोई व्यक्ति बाहर से खोरण यात्रा करके आया हो या कोई प्रदेश के बाहर से आपके गों है उसकी प्रशाशन को ज्रूर दे जो फोरन से वक्ति वापस आता है उसके लिए 28 दिन का रखा हुआ सपरकार ने उसको जो हैल्थ वर्कर्स है बेली चेक करते हैं और जो दूसरे प्रदेश से लग्ति आता है उसके लिए 14 दिन का कॉइट इंप रहे जो अपने घर पे 14 दिन तक रहे एक पद्धी पुलिस का है तो ऐसे ही यह पेजी रहे हैं इन पर हर दिन में तीन चार बार जो नोटिफिशन जारी होती है सुचना है अधान प्रदान होती रहती है तो दूसरा मेरा अम्रोद है जो पचैती राज से जुड़ेवे लोग हैं चार परदान हैं चार बीडिशी मेंबर हैं चार जिलब पच्छत लोग हैं उनका तकरीवन हर आवक्ति से उनकी जामशान होती है वह भी अपनी इस जो जै समाजी को एक समस्या आई है उसमें वह भी सरकार की साहता करें परशाश्या की साहता करें और अपने सभी लोगों को कसे जास करें कि कोई भी आपके परोष में चाय कोई किसी भी समाज से किसी धर्म को तर्गेट करना हमारा मकस्द नहीं मैंुलिए उसकी त्हटी का इसे धर्म से हो एक इस सप्सक्राय को उगत और भी आप बाहु जाहे घब से गेट को ले या कुछ करें अपने हाथ दोकर साबून से या फिर हैंड वास से दोके तब अंदर जाएं उसके बाद खाना खाएं बाहर सगर आप घर से बाहर गये हैं कोई समान लाने अमेरजेंसी में उसमें ये कोशिश करें आप जब घर के अंदर आएं तो अपने हाथ अचना ऒल्यूकर के फिर बाकी परीवार के साथ लोगों के साथ मिलें और दुसरा मैं लोगों से कहना जाँगा कि हमारा जो परदेश है दिजयतार गवबसता है और गवार्वं मेहें रिवाज रहा है कि जब भी हम रात को या दिन में खाना नाते है कोमरेंगा कल्चर है क कि एक व्यक्ति का दो व्यक्ति खाना हम एक्स्राबनागे रखते हैं तो कभी भी हमारे गौन से किसी दूसरे कि बॉसरे मेरे गौन मे कोई आदमी बुका है अगर हर व्यक्ति अपने पड़ोज के इतने फिस ग्रीव लोग है उनकी जिम्मवारी लेले कि वो कोई भुखा नहीं सोगा रात को आस्पड़ोस में पूछे तो मैंने कहता कि कोई इस समस्या कोई बड़ी है और 14 दिन का एक क्वारिटिन पिरिड है होनर्स के लिए 28 दिन का है अगर हम इसको कर लेंगे वो लंबा नहीं जाएगा अगर हम कोई नहीं करेंगे परशाशन को जो भी परशाशन कर रहा हो हमारे ली कर रहा है तो यह लंबा जा सकता ए उससे हमें और कही समस्या है मैं सावना करना पड़ेगा इसलिए मैं सबसे अन्रोद करना चाहूंगा कि घर पे रहें स्वास्त रहें खुद भी ठीक रहें और बाकियों को भी स्वास्त रहने दे आप देख रहे हैं आपका चैनल प्लीज सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को भी दबाए ताकि आप अभूती रहे हमारी हर अपडेट की नोटिफिकेशन